जय श्री कृष्ण दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं तीन ऐसे वृक्षों के बारे में बताऊंगा जिनका नाम सभी लोग जानते हैं, पूजा भी करते हैं, लेकिन उनके जो महात्म्य है, महत्ता है, उनके बारे में अधिकतर लोग नहीं जानते। जो पुराणों में वर्णित है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। ये मानव जीवन है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी है, काफ़ी बिजी, अभी तो काफ़ी कंपटीशन का ज़माना है, कामकाज में सभी लोग बिजी हैं, तो तीर्थों पे जाने का मौका बहुत कम लोग ही जा पाते हैं। बहुत कम लोगों को ही सौभाग्य प्राप्त होता है तीर्थों पर जाने का, क्योंकि अधिकांश लोगों के पास धन नहीं होता, अधिकांश लोगों के पास समय नहीं होता, तो वो दुर्भाग्यवश रह जाते हैं। तो ऐसा क्या किया जाए कि घर को ही तीर्थ बना ले, अर्थात यदि हम घर को ही तीर्थ बना लेते हैं, अगर घर घर पर ही तीर्थ बना लेते हैं तो हमको तीर्थ पर जाने की आवश्यकता नहीं है, ऐसा पुराणों में वर्णन है। वो तीन वृक्ष ऐसे हैं, यदि उनको एक साथ लगाया जाए घर में, घर के आंगन में अगर उनको एक साथ आप लगा देते हैं तो उस स्थान को तीर्थ स्थान से भी ज़्यादा महिमा दी गई है। उनमें से प्रथम वृक्ष है आंवला। अभी तक हमने आंवले का ही सिर्फ ये फ़ायदा देखा है कि आंवला नवमी पर उसकी पूजा कर लो, आंवला जूस पी लो तो ये फ़ायदा होगा, ये फ़ायदा होगा। लेकिन ये नहीं पता उसकी महिमा इतनी अपार है। एक तो वो वृक्ष हुआ आंवले की, मैं आपको उत्पत्ति, महिमा, पूजन विधि सब बताऊंगा आने वाले वीडियो में। एक तो आंवला हुआ प्रथम वृक्ष, दूसरा बिल्वपत्र। बिल्वपत्र भी परम पवित्र वृक्ष है। वो उसका सभी रस पीते हैं, बिल्वपत्र का बिल्व रस, बिल्व फल खाते हैं शीतलता के लिए। उसके भी धार्मिक महत्व है। दो वृक्ष हुए। तीसरा वृक्ष है तुलसी, परम पवित्र पौधा है, वो तो सब जानते ही हैं, हर घर में अधिकांशतः मिल जाया करता है। दो तरीके की तुलसी देखी गई है, श्यामा और रामा। कोई सी भी तुलसी हो वो आप इन तीनों को एक साथ लगाइए घर के प्रांगण में और उनकी देखभाल कीजिए, उनके दर्शन कीजिए, तो जो फल आपको तीर्थ स्थानों पर जाने से नहीं मिलता उतना फल आप उससे दस गुना फल आपको इन वृक्षों की सेवा करने से, लगाने से मिल जाएगा। तो अगर यदि आप जाने में असमर्थ हैं, धन नहीं है, समय नहीं है, तो आप इन चीज़ों का, इन वृक्षों का लेकर आइए और लगाइए, देखभाल कीजिए। इनकी जो पूजा है वो मैं आपको आने वाले वीडियो में बताऊंगा। तो सिर्फ आप नवरात्रि से पहले इन वृक्षों को वृक्षारोपण कीजिए। और वैसे भी वनस्पति है ये, आप जैसे कि बात करें बुध ग्रह है वनस्पति कारक, और चंद्रमा है, शुक्र हैं, गुरु हैं, ये चार ग्रह बली हो जाते हैं, बलवान हो जाते हैं वृक्षों को लगाने से। सबसे ज़्यादा बुध बलवान होता है। तो आप इन वृक्षों को लगाइए, जहाँ पर भी आप ये वृक्ष लगाएंगे वो तीर्थ स्थान हो जाएगा। फिर आप उसका फ़ायदा उठाइए, लाभ उठाइए।
और भी नई जानकारी के लिए अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए। अभी तो मैं विदा चाहता हूँ। जय श्री कृष्णा, श्री राधे।